ये इंडियन है, ये चेक करें। इंडियन मदारिस में ये रॉकेट बता रहे हैं कि किस तरह से उड़ रहा है और ये उन्होंने पहली दफ़ा बनाया पानी पर। ये देखें किस तरह से प्रेशर दिया और वो रॉकेट उड़ गया। ये चीज़ें सिखाई जा रही हैं। आप सुने।
मुझे इधर तो मिसवाक करने का तरीका सिखा रहे हैं, केला किस तरह छीलना है, उसको किस सिमत में रखना है, ठीक है।
सही बात है। चांद चांद गोल है या सूरज घूम रहा जमीन के इर्द गिर्द, इन मसाइल में फंसे
इस इनमें फंसे हुए हैं।
सारे इस्लामोफोबिक हैं, इस्लामोफोबिक हैं।
सिर्फ पाकिस्तान के लिए होंगे फिर?
पाकिस्तान के लिए नहीं है, मुसलमानों के लिए।
ये हिंदू मुस्लिम फसादात, ये असम्बली में बैठे हुए हैं, ये चोर लुटेरे, इन्होंने हमने तफरीक एक बॉर्डर लाइन खींची हुई है। वो कहता है ये हिंदू है, वो तो इसके तरह बाप मारा हुआ है, इसने क्या किया हुआ तुम्हारा?
मदरसों को, मदरसों के बच्चों को मिसाइल वगैरह उड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अच्छा।
नो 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 नो, ये दूसरे शोबे हैं, उन्हें काम है एक बेहतरीन इंसान पैदा करना।
हमारे पाकिस्तान में हम मोदी को नहीं करते क्योंकि उन्होंने उनकी पावर स्ट्रॉन्ग की है और बस इस तरह।
हम क्यों नहीं पसंद करते? वो तो अपनी कंट्री के लिए बहुत अच्छा काम करे और नेबरिंग कंट्रीज के साथ बनती भी बहुत है उनकी, सिवाय हमारे।
<laughs> हमारी तो वैसे भी इंडिया के साथ नहीं बनती है।
बस गरीबों का सोचे, इंडिया के साथ तिजारत कर लें, वो आपके हमसाया है, हमसाये का हकूक होते हैं, छोड़ दें, वो बुरे हैं, आप तो अच्छे बन जाएं, उनके साथ अच्छा काम करें, तिजारत करें उनके साथ, आलू प्याज फल वगैरह आए, चलो गरीब आवाम को सुख का सांस तो मिले।
सऊदीया खुद कहते हैं कि पाकिस्तान ने मुसलमानों का नाम खराब किया है, अब बताएं तो क्या सऊदीया में भी इस्लामोफोबिया है?
इस्लामोफोबिया नहीं है, पर सऊदीया के अपने हालात कौन से ठीक है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में ना हम देखने वाले हैं कि पाकिस्तान के अंदर Pakistani पब्लिक को इंडियन madrasa की एक वीडियो है जो दिखाई जा रही है, जिसमें इंडियन madrasa में पढ़ने वाले जो स्टूडेंट हैं वो कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। इसको लेकर Pakistani पब्लिक का रिएक्शन लिया जा रहा है कि Bharat के अंदर तो इस प्रकार की एजुकेशन दी जा रही है और पाकिस्तान के madrasa Bharat के मुकाबले में कहाँ पर खड़े होते हैं। तो पाकिस्तानियों का जो रिएक्शन आ रहा है वो देखने लायक है, सुनने लायक है। तो वीडियो आप पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
जो स्कूल सिस्टम जो कि मौजूदा यहाँ पर हाई स्कूल्स होते हैं उस तरह का निज़ाम दे दिया, तो क्या हमारे और उनके मदारिस के स्टूडेंट का कोई कंपैरिजन है?
देखिए एक बात है कि हमारा जो कुरान और हदीस और मज़हब है उसके मुताबिक हमारे मदरसों में काम नहीं हो रहा।
नहीं हो रहा।
असल बात यह है कि ये चौदह सौ साल वो एक रवायती जो तालीम है उसी को इन्होंने जारी रखा हुआ है। कुरान मजीद में बार बार आता है कि गौर करो, गौर करो, गौर से मुराद रिसर्च है और पूरी दुनिया में रिसर्च ही एक कामयाब, आजकल रिसर्च ही एक कामयाबी का ज़रिया है। अभी हम बात कर रहे थे कि ये जो मोबाइल, ये ये जो टेक्नोलॉजी आई है ये रिसर्च का नतीजा है। हम मोबाइल इस्तेमाल नहीं कर सकते, जिन्होंने मोबाइल निकाला है ये यूनिवर्सिटी में बड़े बड़े प्रोफेसर और बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, इन्होंने रिसर्च किया। हमारे कुरान और हदीस में हुक्म है रिसर्च करो। हमारा ज़्यादा जोर देता है कि तीस पारे हिफ्ज़ कर लो,
सही बात
हिफ्ज़ कर लो। दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान मजीद, लेकिन बगैर समझे पढ़ी जाने वाली किताब कुरान मजीद।
अल्लाह माफ़ करे, इसी वजह से नाकाम है हम।
इसी वजह से हम नाकाम हैं।
अच्छा,
कुरान और हदीस पर रिसर्च की जाए और मुल्की लेवल पे और बैनुल अक़वामी पे एक उलमा का एक बोर्ड होना चाहिए जो सिलेबस का तयन करे ज़माने के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए।
इंडिया का तालीमी निज़ाम हमसे बेहतर है?
आज नो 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 नहीं नहीं, इक्वल है, इक्वल है, इक्वल है, इक्वल।
बेहतर नहीं है तालीमी निज़ाम? अच्छा, हमारा तालीमी निज़ाम बेहतर है, वाला है। तो सर आज तक हमारे तालीमी निज़ाम से पढ़कर कोई बाहर जाकर कोई बड़ी कंपनी का सीईओ क्यों नहीं बना? मैं दस इंटरनेशनल बड़ी कंपनीज का, अमेरिकन बेस्ड कंपनीज का आपको सीईओ इंडियन गिनवा सकता हूँ।
नहीं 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 नहीं, एक बात है मैं आपको बताऊँ, हमारे शौकत अजीज़ वगैरह ये जो ये ये क्या कहते हैं, ये हमारा डॉक्टर, हाँ बल्कि क्या बात है, हमारे हमारे बड़े बड़े लेवल के लोग हैं, ये बात नहीं है बिल्कुल ऐसी बात।
डॉक्टर भी हमारे बड़े उनसे, हमारे लोग बड़े लेवल के। सर मैं आपको बताना चाहूँगा, एक और चीज़ आपको बताता हूँ।
एक जो पहले क्लियर कर लें कि ये जो हमारा मौजूदा निज़ाम है मदरसों में, इसको ज़माने मौजूदा ज़माने के तकाज़ों के मुताबिक इसको इस पर काम किया जाए और पढ़ाई बच्चों को तालीम दी जाए।
मिसवाक करने का तरीका सिखा रहे हैं, केला किस तरह छीलना है, उसको किस सिमत में रखना है, ठीक है।
सही बात है।
और
चांद चांद गोल है या सूरज घूम रहा जमीन के इर्द गिर्द, इन मसाइल में फंसे हुए।
हाँ, तो इस इनमें फंसे हुए हैं, केले के छिलके को संभाल के रखना है, ठीक है, केले को किस सिमत में रखना है, ठीक है।
सही बात है, किस सीमत में रखना है, इन मसाइल में फंसे हुए।
तो हाँ, खाना किस तरह है
तो क्या इस तरह तरक्की करेंगे हम?
जी, तरक्की तो हमने वैसे भी नहीं करनी।
अच्छा, तो कैसे तरक्की करेंगे?
हाँ जी, हमने जो करनी थी वो कर ली है सत्तर सालों में, बाकी जो रहती है वो वो भी हो जाएगी इंशाअल्लाह।
वहाँ पे जो है, वहाँ पे कुछ गवर्नमेंट की ऑब्लिगेशंस हैं, इंडिया की गवर्नमेंट की।
इंडिया की?
इंडियन गवर्नमेंट जो है वो ये दुनिया के अंदर ये शो करना चाहती है कि हमारे यहाँ पे बहुत सेकुलरिज्म है और हम जो हैं वो तालीम के लिए लोगों को, देखिए हमने इस्लामी तालीम को कितना हाई अप हायर अप कर दिया है। मसला ये नहीं है, इस मस तालीम का मसला जो है ये बिल्कुल और बिल्कुल निजी और समाजी मसला है और इस मसले को सिर्फ पाकिस्तान के हद तक हमें देखना चाहिए और पाकिस्तान में इसको हल करने का एक ही तरीका है कि यकसां निज़ाम तालीम जो है वो पूरे पाकिस्तान में राइज किया जाए और उसमें मदरसों को बाकायदा रजिस्टर कर लिया जाए।
सर मैंने कंपैरिजन करने के इंडिया के साथ या इंडियाई तालीमी निज़ाम के साथ ये पर्पस था कि मदारिस वहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। हम अपने मदारिस के बच्चों को सिर्फ नादरा पढ़ा रहे हैं। ये मेरे बात से आप सेकंड करेंगे या नहीं करेंगे मुझे नहीं पता। सिर्फ और सिर्फ वो नादरा पढ़ा रहे हैं, वो बच्चों को पता ही नहीं है कि ये इसका फ़ायदा क्या है और उसका मायने नहीं पता कि वो ऊपर से जिसने भेजा हमें, जो, जो हमें कहना चाह रहा है उसकी हमें समझ नहीं है। तो वो चीज़ पढ़ी जा रहे पढ़ी जा रहे तो उसका कोई बेनिफिट भी तो होना चाहिए। आपको क्या लगता है कि इसमें थोड़ी अपग्रेड होनी चाहिए या नहीं चीज़ों में?
बिल्कुल इसमें अपग्रेड होना चाहिए। मदारिस को अपने आप को इंटरेक्ट करना चाहिए दूसरे तालीमी निज़ाम के साथ और दूसरे तालीमी इदारों के साथ, और दूसरे तालीमी इदारों को मदारिस के साथ इंटरेक्ट करना चाहिए, ताकि इधर के तालिब इल्म उधर और उधर के तालिब इल्म इधर आके इंटरचेंज करें और एक दूसरे के साथ मिल जाएं।
बिल्कुल सही,
हम ये हमने ये जो अलहदगी पसंदाना एक, एक सिस्टम शुरू कर दिया है कि तालीम इधर वाली ये ये अल्लाह मियाँ की तालीम है, दीनी तालीम है, कुरान की तालीम है। कुरान की तालीम भी अल्लाह की तालीम है, दुनिया में रहने वाली साइंस की तालीम भी अल्लाह की तालीम है। अल्लाह ही दुनिया कुरान में कहता है वसख़्ख़र लकुम शम्स वल कमर, मैंने इंसानों के लिए सूरज और चांद जो है मुसख़्ख़र कर दिए हैं। तो मुसख़्ख़र जो हैं वो भाई साइंस से ही होंगे, तो उसके लिए साइंस भी अल्लाह का इल्म है, कुरान ही से हासिल किया हुआ इल्म है, हर इल्म जो है इल्हामी इल्म है, तो इसलिए हमें इसके साथ मिलाना चाहिए।
सही बात है, बिल्कुल।
होप दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने देखा है, अगर हम पहले अगर हम भारत की बात करें तो भारत के अंदर तो केंद्र सरकार ने भी कह रखा है, पहले ही कह रखा है कि भारत के अंदर जितने भी मदरसा हैं वो मदरसे के अंदर जो स्टूडेंट पढ़ते हैं उनके एक हाथ में कंप्यूटर होना चाहिए और दूसरे हाथ में कुरान होनी चाहिए। बात केंद्र सरकार ने कह रखी है और उसी को लेकर जो है ना भारत के अंदर हम देख रहे हैं कि समय समय पर जो स्टेट गवर्नमेंट है उनकी तरफ से भी कदम उठाए जाते हैं। कई सारे ऐसे मदरसे जहाँ पर कंप्यूटर मुहैया मुहैया करवाए गए हैं और जो जो धर्म की शिक्षा है उसके अलावा जो मॉडर्न एजुकेशन है, जो फिजिक्स की एजुकेशन है, जो साइंस की है, उसे भी साथ साथ दी जा रही है ताकि जब कोई स्टूडेंट मदरसा से पढ़कर बाहर निकले तो उसको धर्म की शिक्षा के अलावा जो मॉडर्न एजुकेशन है उसका भी ज्ञान हो। तो इसको लेकर भारत के अंदर तो तेज़ी के साथ काम किया जा रहा है और ये काफ़ी अच्छा कदम है। लेकिन यहाँ पर आपने पाकिस्तानियों का रिएक्शन देखा है, उनका भी ऐसा मानना है कि पाकिस्तान के अंदर जो मदरसा एजुकेशन दी जा रही है उसमें भी अपग्रेड होना चाहिए। ये बात आपने वीडियो के अंदर भी देखी है, जो Pakistani इस बात को खुद कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम पहले से चला आ रहा है उसमें अब चेंज करने की आवश्यकता है ताकि पाकिस्तान के अंदर जो बच्चे मदरसे के अंदर पढ़ने जा रहे हैं उनको जो है ना धर्म की शिक्षा के अलावा जो है ना जो एजुकेशन है, जो मॉडर्न एजुकेशन है, साइंस और फिजिक्स मैथमेटिक्स, इसका भी उनको ज्ञान हो। बाकी आपने वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।